नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का RAJASTHAN CLASSES की यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, नौ बज चुके हैं और हम पढ़ेंगे वनपाल, वनरक्षक और कांस्टेबल और पीटीटी एग्जाम के लिए सामान्य विज्ञान का एक बेहतरीन टेस्ट। दोस्तों ये जानदार शानदार टेस्ट होने वाला है। बस आपको इस क्लास के एंड तक जुड़े रहना है और आपको ये देखना है कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं इस टेस्ट में। आज का टेस्ट दोस्तों कुछ अलग ही लेवल का होगा। ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो हमने ना ही पढ़े होंगे, है ना। तो दोस्तों लाइव जो कि स्टार्ट हो चुकी है और ऐसे प्रश्न जो कि याद करके जाइए। पहली बार हो RAJASTHAN CLASSES पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल प्रेस जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए पहला क्वेश्चन है, हाइपोग्लाई हाइपोग्लाइसीमिया और हाइपरग्लाइसीमिया नामक शब्द जो है ना निम्न में से कौन से रोग से संबंधित है? ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और राइट आंसर हो जाएगा आपका ब्लड शुगर। ब्लड शुगर से संबंधित है। दोस्तों देखिए जो हाइपोग्लाइसिया ग्लाई हाइपोग्लाइसीमिया जो है ना ये हाई शुगर से संबंधित है, इसको हाई शुगर बोल सकते हैं आप। और हाइपरग्लाइसेमिया जो है ना इसको आप लो शुगर बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके लिए, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन था आपका। अगला क्वेश्चन है, किस बीमारी में स्मरण शक्ति नष्ट हो जाती है? बताइए ऐसी कौन सी बीमारी है जिसमें स्मरण शक्ति जो है ना, जो याददाश्त होती है अपनी, वो नष्ट ही हो जाती है। अमनेसिया, विखंडित मानसिकता या कैंसर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, अमनेसिया। दोस्तों अमनेसिया एक ऐसी बीमारी है जिससे स्मरण शक्ति पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। और ये होती कैसे है? या तो होती है चोट लगने से, चोट लगने से मतलब सिर में चोट लगे, या फिर ड्रग्स, जिस ड्रग्स का जो नशा करता है उसको भी ये हो सकती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक्सोबायोलॉजी क्या है? एक्सोबायोलॉजी जो है ना ये अन्य ग्रह पर जीवन है या वायु में जीवन या स्थलीय जीवन या शारीरिक है। अन्य ग्रह पर जीवन को हम किस में अध्ययन करेंगे? एक्सोबायोलॉजी में अध्ययन करेंगे। फिलहाल हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भाई शुष्क जलवायु के भलीभांति अनुकूलित पेड़ पौधों को क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। शुष्क जलवायु के भलीभांति, यहाँ पे शुष्क है भलीभांति अनुकूलित पेड़ पौधों को मरुद्भिद कहते हैं। और राजस्थान में सर्वाधिक ये पेड़ कहाँ पर होते हैं? बोले सर पश्चिमी राजस्थान में होते हैं, जैसे जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर इस साइड में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट, घट के रूप में, घट के रूप में रूपांतरित होता है, ये आप सभी को बताना है। घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट के रूप में रूपांतरित होता है? वो है पत्ता। दोस्तों क्या है? पत्ता है, मतलब बी ऑप्शन आपका राइट आंसर फिलहाल के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस कुल में नर व मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं? दोस्तों कौन से कुल में नर व मादा पुष्प एक ही पौधे पर पाए जाते हैं? वो है मालवेसी नहीं होगा, क्रूसीफेरा भी नहीं होगा, कुकुरबिटेसी हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा फिलहाल के लिए। चलो साहब बहुत ही अच्छे। किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर की उपमा प्रदान की गई? कौन से डॉक्टर, कौन से पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर की उपमा प्रदान की गई? तो वो आंवला नहीं है, नीम भी नहीं है दोस्तों, ये आम भी नहीं है, ये है तुलसी। ठीक है, तो दोस्तों राजस्थान में तो तुलसी की घर घर पूजा भी की जाती है पर बृहस्पतिवार को, या फिर आप कह सकते हैं गुरुवार को। नाइट्रीकारक जीवाणु निम्न में से किसको किस में बदलते हैं? किसको किस में बदलते हैं? वातावरणीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में, या नाइट्रेट को नाइट्राइट में, अमोनिया को नाइट्रेट में, या मृत पौधों तथा जंतुओं को अमोनिया में। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अमोनिया को नाइट्रेट में बदला जा सकता है। राइट आंसर आप सभी का सी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर सर। संसार में 90% प्रकाश संश्लेषण जो होता है ना, वो किस से होता है? वृक्षों से, प्रोटिस्टा से, शैवालों से, या फिर इनमें से कोई नहीं। 90% जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो शैवालों से होता है। फिलहाल हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होगा। स्थल पर सर्वप्रथम उगने वाले जो पौधे थे ना, वो कौन से पौधे थे? धरातल पर उगने वाले सर्वप्रथम जो पौधे माने जाते हैं वो आवृत बीजी या ब्रायोफाइट्स या टेरिडोफाइट्स या अनावृत बीजी। तो ब्रायोफाइट्स हो जाएगा राइट आंसर प्यारे साथियों, बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। और अगला है किण्वन जो है ना, ये क्रिया होती है, किण्वन क्रिया होती है समस्त जीवाणु द्वारा होती है, या समस्त कवकों द्वारा, या कुछ कवक और कुछ जीवाणु द्वारा, या समस्त सूक्ष्म जीवियों द्वारा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, कुछ कवक व कुछ जीवाणुओं द्वारा किण्वन क्रिया होती है, किण्वन क्रिया। ठीक है, ध्यान रखना, बस यही कह रहा हूं मैं आपसे। अगला क्वेश्चन, लहसुन के अभिलाक्षणिक गंध का कारण जो है ना वो कौन सा है? लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का जो कारण है ना वो कौन सा है? तो वो है बी ऑप्शन, सल्फर यौगिक है। कौन सा है? सल्फर यौगिक है प्यारे साथियों। राइट आंसर आप सभी का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, गेहूं का दाना दोस्तों क्या होता है? गेहूं का दाना एक प्रकार का बीज होता है, या फिर गेहूं का दाना मतलब भ्रूण होता है, या फल होता है, या फिर तना। देखिए गेहूं के दाने की बात कर रहे हैं अपन, गेहूं के दाने की बात करें तो दाना जो है ना एक प्रकार का फल ही माना जाएगा आपका, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लीनियस द्वारा प्रस्तुत वर्गीकरण मुख्यतः आधारित था जीवों के। देखिए ध्यान देना, लीनियस द्वारा प्रस्तुत वर्गीकरण मुख्यतः आधारित था जीवों के संरचनात्मक लक्षणों पर या विकासीय प्रवृत्तियों पर या फिर शारीरिक पर या फिर उपरोक्त सभी। दोस्तों यहाँ पे संरचनात्मक जो लक्षणों पर है, राइट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। इस पर आधारित था वर्गीकरण किसका, लीनियस का। ओके ना। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है कि भाई कीप कोशिकाओं की उपस्थिति किसका विशिष्ट लक्षण है? कीप कोशिकाओं, कीप कोशिकाओं की उपस्थिति किसका विशिष्ट लक्षण है? तो आप सभी का गोल कृमियों का है, नहीं, स्पंजों का है। किसका है? स्पंजों का है दोस्तों, स्पंजों का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बी ऑप्शन। बिल्कुल आसान और सुंदर टिकाऊ क्वेश्चन था। चाय पीने के बाद अधिक मूत्र की मात्रा किसके कारण बनती है? अमूमन चाय पीने के बाद मूत्र की मात्रा अधिक बनती है किसके कारण? शर्करा या कैफीन या जल या निकोटीन। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, कैफीन। भैया चाय पी नहीं है, इतना एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन यहाँ पे राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। उड़न लोमड़ी जो है ना ये होती है दोस्तों, उड़न लोमड़ी जो है ये होती है लोमड़ी या पक्षी या सरीसृप या फिर तो चमगादड़। उड़न लोमड़ी की बात करें तो चमगादड़ हो जाएगा आप सभी का, चमगादड़। ठीक है, राइट आंसर डी ऑप्शन को लॉक करेंगे और आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए जरा ध्यान देना, कौन से सेट के जंतु एक ही वर्ग के हैं? मतलब इनमें से कौन सा विकल्प है जो आपको भटकाएगा नहीं जबकि आपको सही आंसर की तरफ ले जाएगा, और इनमें से वो कौन सा विकल्प है जो अलग ही वर्ग है पूरा का पूरा? हाइड्रा, जेलीफिश, क्रेफिश, चमगादड़, कबूतर, वेल, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। मकड़ी, बिच्छू, शतपाद, ये भी नहीं होगा। वेल, ओटर, कंगारू, ये एक ही हो जाएगा, मतलब राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, एक ही वर्ग के हैं ये। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, निम्न प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली वेलों में विशालतम है? दांत वाली वेलों में जो विशालतम है ना, फिनबैक वेल है या ब्लू वेल है या स्मर्प वेल है, स्पर्म वेल है या फिर हम्प, हम्प बैक वेल है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा स्पर्म वेल।
ठीक है, राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सी ऑप्शन। बिल्कुल आसान, इजी और अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा सा बड़ा जरूर होगा लेकिन क्वेश्चन शानदार है। शरीर में कुछ ऊतक जैसे कि पेशियां अन्य ऊतकों से अधिक सक्रिय होते हैं, ऐसे ऊतकों की कोशिकाओं में कौन से कोशिकांग अपेक्षाकृत अधिक और बड़े होने चाहिए? केंद्रक, सेंट्रीओल्स या राइबोसोम या माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया होगा आपका राइट आंसर, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हमारे कृषि एवं उद्यान पादपों के प्रमुख परागणकर्ता जो है ना वो कौन है? तितलियां, मधुमक्खियां, पतंगे या भृंग। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बी ऑप्शन, मधुमक्खियां हो जाएगा। हमारे कृषि एवं उद्यान पादपों के प्रमुख परागणकर्ता जो है वो मधुमक्खियां है। अगला क्वेश्चन, मास्टर कोशिकाएं किस में होती है? पेशिया में होती है या तंत्रिका तंतु में होती है या फिर संयोजी ऊतक या फिर उपकला ऊतक। देखिए मास्टर जो मास्ट कोशिकाएं होती है ना ये संयोजी ऊतक में होती है। कौन से ऊतक में? संयोजी ऊतक में होती है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सी ऑप्शन। और अगला है, अल्का केराटिन एक प्रोटीन है जो उपस्थित रहता है। अल्का केराटिन एक प्रोटीन है जो उपस्थित रहता है चर्म में या ऊन में या फिर रक्त में या फिर अंडों में। तो अल्का केराटिन एक प्रोटीन है जो चर्म में उपस्थित रहता है। तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा चमड़ा। ओके, अगला क्वेश्चन आता है नंबर 24 और पूछा ये जा रहा है, जरा ध्यान देना तो। हाँ सर बताइए क्या पूछा जा रहा है। इनमें से ऑक्सीजन के परमाणु सबसे कम किस में होते हैं ये बताना है। प्रोटीन्स में होते हैं या लिपिड्स में होते हैं या फिर कार्बोहाइड्रेट में होते हैं या न्यूक्लिक अम्ल में। कौन ऑक्सीजन के परमाणु सबसे कम किस में होते हैं? लिपिड्स में होते हैं, लिपिड्स में। ठीक है, तो वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है आपका ये। अगला क्वेश्चन आ जाता है, पेप्सिन होता है। पेप्सिन जो होता है ना दोस्तों ये क्या होता है ये आपको बताना है। पेप्सिन होता है हार्मोन, एंजाइम, विटामिन या पोषक तत्व। तो एन, पेप्सिन एंजाइम होते हैं। राइट आंसर आप सभी का बी ऑप्शन हो जाएगा। चाय पीने के बाद अधिक मूत्र की जो मात्रा है ना किसके कारण बनती है? तो कैफीन के कारण बनती है। ये अपने अभी अभी बात कर लिए। अगला क्वेश्चन, लाल रक्त कोशिकाओं के दोनों पृष्ठ किस आकृति के होते हैं? लाल रक्त कोशिकाएं होती है ना, उसके दोनों कोशिकाओं के दोनों पृष्ठ जो होते हैं वो किस आकृति के होते हैं? दोनों पृष्ठ उत्तल के, दोनों पृष्ठ अवतल के, दोनों पृष्ठ समतल के, इनमें से कोई नहीं। तो दोनों पृष्ठ जो है ना अवतल होगा, दोनों पृष्ठ अवतल हो जाएगा राइट आंसर, मतलब आपका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन और हमारा सभी का बी ऑप्शन ही होगा भैया। अगला क्वेश्चन है, जीवन में मानव रक्त हल्का क्षारीय होता है, है ना। जीवन में क्या होता है? मानव का रक्त जो है ना हल्का क्षारीय होता है तथा इसका पीएच जो मान होता है ना, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ग्राम सेवक में।
सॉरी पटवार में, पटवारी एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। आठ पॉइंट छः से नौ पॉइंट छः होगा, सात पॉइंट पैंतीस से सात पॉइंट पैंतालीस होगा, आठ पॉइंट आठ ग्यारह से आठ से ग्यारह होगा, दस से बारह होगा। राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा लॉक। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। सात पॉइंट पैंतीस से सात पॉइंट पैंतालीस तक ये पीएच मान होता है। अगला क्वेश्चन, रक्त के स्कंदन के लिए चार आवश्यक घटकों में कौन सा नहीं है? रक्त के स्कंदन के लिए चार आवश्यक घटकों में से कौन सा नहीं है? तो एल्बुमिन हो जाएगा राइट आंसर। क्या हो जाएगा? एल्बुमिन। ठीक है, एल्बुमिन कहाँ पे? ऑप्शन नंबर डी में। तो फिलहाल हमारा डी ऑप्शन लॉक हो जाएगा, बिल्कुल आसान था। अगला क्वेश्चन, शरीर के किन भागों में रक्त का प्रवाह तेज होता है? शरीर के कौन से भागों में रक्त का प्रवाह जो है वो तेज होता है? यकृत में नहीं सर, अग्नाशय में नहीं सर, महाधमनी हो जाएगा आपका राइट आंसर सी ऑप्शन। महाधमनी में क्या होता है, रक्त का जो प्रवाह होता है वो बड़ा ही तेजी से चलता है। और अगला क्वेश्चन आता है, मस्तिष्क जो होता है, मस्तिष्क है ना, ये एक्टोडर्मी होता है या फिर मीसोडर्मी होता है, या एक्टोडर्मी और मीसोडर्मी दोनों होगा, या एंडोडर्मी होगा। तो दोस्तों देखिए एक्टोडर्मी हो जाएगा आप सभी का राइट आंसर, मतलब ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, ट्रैक्रोमा, ट्रेकोमा क्या है? ट्रेकोमा रोग में आंख का कौन सा भाग प्रभावित होता है? बता दीजिएगा दोस्तों क्या होगा राइट आंसर। ट्रेकोमा रोग में आंख का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो कॉर्निया होता है। कौन सा भाग होता है? कॉर्निया। और कॉर्निया ऑप्शन नंबर सी में है। नंबर तैंतीस है, मादा जनन पथ में पहुंचने के बाद मानव शुक्राणु अपनी निषेचन जो क्षमता रखते हैं ना, वो रखते हैं एक से दो दिन के लिए। ठीक है, मतलब ए ऑप्शन नहीं है, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, फुफ्फुसों में कूपिकाओं की संख्या जो होती है ना वो कितनी होती है? फुफ्फुसों में जो कूपिकाओं की संख्या होती है वो तीस हज़ार होती है, या तीस लाख, तीस करोड़, ती, तीन करोड़ या तीस करोड़। देखिए ये नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। हाईएस्ट जो है ना वो है तीस करोड़, तो तीस करोड़ संख्या होती है। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा डी ऑप्शन। नंबर पैंतीस क्वेश्चन आता है, सामान्य श्वसन में प्रत्येक श्वास में अंतर्श्वसित एवं उच्छवित उच्छव उच्छ्वसित वायु की मात्रा होती है। देखिए सामान्य श्वसन में प्रत्येक श्वास में अंतर्श्वसित एवं उच्छ्वसित वायु की मात्रा होती है ना, वो होती है सजीव नहीं, अवशेष भी नहीं होगा, प्रवाही वायु हो जाएगा। कैसी वायु हो जाएगा? प्रवाही वायु हो जाएगा। बिल्कुल आसान, सी ऑप्शन लॉक होगा।
अगला है अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन होता है। अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन होता है अग्नाशय में, यकृत में, वृक्क में या अमा-, अमाशय में। देखिए अमोनिया का यूरिया में जो परिवर्तन होता है ना वो यकृत में होता है। किस में होता है? लीवर में होता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो जरा, सामान्य उत्सर्जी नलिकाओं में बहते हुए निस्यंद से किसका पूरा पुनरावशोषण हो जाता है? सामान्यतः उत्सर्जी नलिकाओं में बहते हुए निस्यंद, निस्यंद से किसका जो पूरा पुनरावशोषण हो जाता है? ग्लूकोज, जल या लवण हो या फिर जो है, अ, यूरिया। तो दोस्तों आपका राइट आंसर होगा ग्लूकोज। राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। डायूरेसिस में क्या होता है? डायूरेसिस में क्या होता है? ग्लूकोज का उत्सर्जन बढ़ता है या मूत्र की मात्रा बढ़ जाती है, विद्युत अपघटनी संतुलन बिगड़ जाता है या मूत्र की मा-, मात्रा बढ़ जाती है। तो इसमें जो ऑप्शन है ना डाईयूरेसिस में क्या होता है, मूत्र की मात्रा जो है ना वो बढ़ जाती है। राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। बिल्कुल आसान था। अगला क्वेश्चन आता है कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक मानव शरीर संग्रहित नहीं होता? निम्न में से कौन सा यौगिक जो है मानव शरीर में संग्रहित नहीं रहता? तो आप सभी का राइट आंसर होगा वो हो जाएगा एमिनो अम्ल। दोस्तों क्या हो जाएगा? एमिनो अम्ल हो जाएगा। ठीक है, मतलब ये ऑप्शन को लॉक कर देंगे आप सभी लोग। रुधिर में जीवाणुओं तथा हानिकारक पदार्थों को कौन और कैसे नष्ट करता है? रुधिर में जीवाणु तथा हानिकारक पदार्थों को कौन और कैसे नष्ट करता है? लाल लाल रुधिराणु भक्षण द्वारा नहीं, प्लाज्मा प्रोटीन्स द्वारा ये भी नहीं होगा, श्वेत रुधिराणु भक्षण द्वारा नहीं, हाँ सर यही होगा, चलो तो ये इसको कर देते हैं, ये नहीं होगा। रुधिर में जीवाणु तथा हानिकारक पदार्थों को कौन और कैसे नष्ट करते हैं? श्वेत रुधिराणु और भक्षण द्वारा करते हैं। तो राइट आंसर आप सभी का सी ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों अब मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं जिसका आंसर आपको देना है बाहर आके कमेंट सेक्शन में। अच्छा सा क्वेश्चन दूंगा जो आपको बढ़िया भी लगेगा और आपके लिए ज़रूरी भी है, मतलब है ना। तो राइट आंसर आप सभी को बता देना है। सुजाक रोग का संक्रमण जो है ना किसके कारण होता है? जीवाणु, वायरस, परजीवी या फिर है जो पोषक तत्व की कमी। इसका जवाब आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। और आज की क्लास में 40 क्वेश्चन पढ़े, सुपर फास्ट ही पढ़े, वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लिया आपका। तो 40 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ये हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना सहयोग बनाए रखें जो फ़िलहाल बनाए रख रहे हो। और टेस्ट आएगा 11 बजे, उसको भी दे देना। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।